सेंटरल एवेन्यू के अंबीट का चौक पर दिन धाड़े वैपारी के करमचारी को जखमी करके डेड़ लाख रुपए लूट लिये गए इसे वारदात से परिस्ता में खलवली मच गई 36 वर्षे पंकच चंदरिशेकर गुट के गम वैपारी के पास काम करता है गुरुवार दुपहर पंकच वैपारी के चापरू नगर चौक स्थित HDFC बैंक के खाती से डेड़ लाख रुपए निकालने के लिए आया था दुपहर बारबचे डेड़ लाख रुपए बैग में रखकर पंकच बैंक से एक्टिवा पर सवार होकर रवाना हुआ उसने पैसो की बैग कंदे में लटकाई थी अम्बेट का चौक इस्तेत मैट्रो स्टेशन के पास बाइक पर सवार दो युवक पीछे से आये चालक के पीछे बैठे युवक ने पंकच के कंदे से बैग छीन दे अचाना कोई वारदा से पंकच का एक्टिवा से नियंदरन छूट गया वह एक्टिवा सहित गिर कर जखमी हो गया इसी दोरान लुटेरे फरार हो गये पंकच ने अपने मालिक को सूच न दी डुटेरे बर्दमान नगर की दिश्या में फरार हुए हैं उनके बैंक से ही पंकच का पीछा किये जाने का संदे है कैमरा परसन अखिलेश भारत द्वाज के साथ अभिशेक पांसी BCN News नागपुर